नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। मैं हूं आपके साथ शिप्रा सैनी। देश के पांच राज्यों में विधानसभा चुनावों के बीच Tamil Nadu से BJP के लिए अच्छी खबर है। दरअसल Tamil Nadu के लोकल बॉडी इलेक्शन में BJP तीसरी सबसे बड़ी पार्टी बनकर उभरी है, तो BJP के लिए कहीं ना कहीं Tamil Nadu जैसे राज्य में ये जीत हासिल करना ही अपने आप में एक बड़ी बात है कि Tamil Nadu जैसे राज्य में भी अब BJP अपनी पैठ बनाने में कामयाब हो पा रही है। आपको बता दें, Tamil Nadu में लोकल बॉडी इलेक्शन हुए थे जिसके नतीजे आज सामने आ रहे हैं और इन चुनावों के लिए जो वोटिंग हुई थी शनिवार को, उसमें 21 निगमों, 138 नगर पालिकाओं और 490 नगर पंचायतों में 12,607 पदों पर मतदान हुआ था, जिसके आज नतीजे सामने आ रहे हैं और कहीं ना कहीं ये नतीजे वहां Tamil Nadu की जो स्थानीय पार्टियां हैं उनके लिए बेहद चौंकाने वाले और मुश्किलें बढ़ाने वाले साबित हो सकते हैं। भले ही DMK और AIADMK BJP से आगे हों, लेकिन BJP इन चुनावों में तीसरी सबसे बड़ी पार्टी बनकर उभरी है। यानी BJP ने जो अलग चुनाव लड़ने का फैसला किया था, अकेले चुनाव लड़ने का फैसला किया था, कहीं ना कहीं उसका फायदा बखूबी तरीके से BJP को पहुंच रहा है। फिलहाल इन सीटों पर मतगणना लगातार जारी है और जो नतीजे सामने आए हैं उसमें हम आपको बता दें, BJP ने अभी तक कुल 209 सीटों पर कब्जा किया है, जिसमें कॉरपोरेशन की जो चार सीटें शामिल हैं, साथ ही म्युनिसिपैलिटी की इकतालीस सीटें और साथ ही नगर पंचायत वार्ड की जो है एक सीटें शामिल हैं। यानी इस तरीके से BJP ने अभी तक 209 सीटों पर बढ़त बनाई हुई है, ये जीत हासिल की है और लगातार ये बढ़त जो है BJP को मिल रही है। अभी तक मतगणना पूरी नहीं हुई है, लेकिन BJP जिस तरीके से तीसरी सबसे बड़ी पार्टी बनकर उभरी है दक्षिण के राज्य में, ये अपने आप में BJP के लिए एक बड़ी और अच्छी खबर है। इससे पहले हम देख चुके हैं कि हैदराबाद में भी जो लोकल बॉडी इलेक्शन हुआ था उसमें BJP ने अच्छी जीत हासिल की थी और कहीं ना कहीं ये तमाम जो BJP के फेवर में नतीजे आ रहे हैं कि इस बात को पुख्ता कर रहे हैं कि ना सिर्फ गुजरात से लेकर अरुणाचल प्रदेश बल्कि कन्याकुमारी तक भी BJP अपना परचम लहराने में कामयाब हो पा रही हैं। ये नतीजे साफ तौर पर बयां कर रहे हैं। देश के पांच राज्यों में विधानसभा चुनाव हो रहे हैं और खासतौर पर उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड और पंजाब की अगर बात की जाए तो लगातार BJP वहां चुनाव प्रचार कर रही है और जाहिर तौर पर ये नतीजे BJP के लिए बड़े फायदे का सौदा हो सकते हैं इन चुनाव में, क्योंकि जिस तरीके से BJP लगातार जो स्थानीय निकाय चुनाव हैं उसमें भी अलग-अलग राज्यों में जीत हासिल कर रही है, उससे BJP का मनोबल भी बढ़ेगा और आने वाले वक्त में जो और राज्यों में चुनाव होंगे उसमें भी बड़ा फायदा BJP को पहुंच सकता है। हालांकि अभी तक Tamil Nadu के लोकल बॉडी इलेक्शन के जो नतीजे सामने आए हैं वो अपने आप में चौंकाने वाले हैं कि किस तरीके से BJP उन तमाम जगहों पर भी अब सेंध लगाती नजर आ रही है जो DMK और AIADMK के गढ़ रहे हैं। खासतौर पर बात अगर की जाए तो BJP ने Chennai के तांबरम में जीत हासिल की है, जो अपने गठन के बाद से DMK का गढ़ था, लेकिन वहां अब BJP ने बड़ी जीत हासिल की है। इसके अलावा भी कई जगह ऐसी हैं जहां BJP लगातार जीत हासिल कर रही है और जो AIADMK और साथ ही DMK का गढ़ माना जाता है वहां लगातार BJP जीत हासिल कर रही है। बात चाहे कन्याकुमारी की की जाए, कन्याकुमारी में भी BJP ने बड़ी जीत हासिल की है। वहां दरअसल जो विधानसभा क्षेत्र है बगोड़े, वहां पर BJP के उम्मीदवार जीते हैं। तो इस तरीके से ये लगातार कहा जा रहा है कि BJP अब दक्षिण भारत में भी अपनी जीत का परचम लहरा पाने में कामयाब हो पा रही है। और Tamil Nadu लोकल बॉडी इलेक्शन के नतीजे आने के बाद ये तमाम सोशल मीडिया यूजर्स कह रहे हैं कि न सिर्फ भारत में BJP नंबर वन है, बल्कि कश्मीर से कन्याकुमारी तक, गुजरात से अरुणाचल प्रदेश तक और भारत के कई राज्यों में शासन कर रही है। साथ ही Tamil Nadu जैसे राज्य में भी अब BJP अपनी पैठ बनाने में कामयाब हो पा रही है, जो कि BJP के लिए अपने आप में बड़ी बात है। जहां उनका अस्तित्व ही नहीं था, अब वहां लगातार लोकल बॉडी इलेक्शन में BJP सीटें हासिल कर रही है, तो अपने आप में ये बड़ी जीत है। बड़ी बात इसलिए है क्योंकि जिस तरीके से कहीं ना कहीं Modi सरकार के अगेंस्ट एक गठबंधन बनाने की तैयारी हो रही है कि किस तरीके से 2024 में लोकसभा चुनाव में BJP को हराया जाए, प्रधानमंत्री Narendra Modi को सत्ता से बाहर किया जाए, इसको लेकर तमाम पार्टियों की कवायद तेज है। फिर चाहे बात महाराष्ट्र की की जाए या फिर Tamil Nadu की तमाम पार्टियों की की जाए, लेकिन साफ तौर पर कामयाबी हासिल होती दिखाई नहीं दे रही है। जिस तरीके से कहीं ना कहीं जनता का जो मत है वो BJP के खाते में जा रहा है। हालांकि जो एनडीए गठबंधन है उसका हिस्सा AIADMK है, लेकिन राष्ट्रीय स्तर पर वो इसका हिस्सा है। लेकिन लोकल बॉडी इलेक्शन में सीटों के बंटवारे को लेकर जब बात नहीं बनी तो BJP की ओर से ये साफ कर दिया गया कि वो अकेले ही Tamil Nadu में ये लोकल बॉडी इलेक्शन लड़ेगी और उसमें अपने आप में अब जो नतीजे सामने आ रहे हैं, कहीं ना कहीं BJP का ये फैसला उनके लिए फायदे का सौदा बन रहा है और ये दिखा रहा है कि किस तरीके से जनता दक्षिण भारत में भी BJP को पसंद कर रही है। और यही कहीं ना कहीं प्रधानमंत्री Narendra Modi का मकसद भी रहा है कि भारत के दक्षिण राज्यों से लेकर भारत के उत्तर और पूर्व और पश्चिम में तमाम राज्य जो हैं उन्हें एक सूत्र में पिरोया जाए, यानी एकजुट उन्हें किया जाए, जिस तरीके से कहीं ना कहीं हम देखते थे कि दक्षिण राज्यों में कहीं ना कहीं ये जो तमाम पार्टियां हैं, जो स्थानीय पार्टियां हैं, उनका ही वर्चस्व रहता था, लेकिन अब कहीं ना कहीं समीकरण 2014 के बाद बदले हैं और BJP उन तमाम राज्यों में जीत हासिल कर रही है जहां BJP की एक सीट भी नहीं थी, जहां BJP शून्य पर थी। बात चाहे हैदराबाद की की जाए या फिर Tamil Nadu की की जाए, केरल और कर्नाटक की की जाए, तमाम जगहों पर BJP लगातार जीत का परचम लहरा रही है। आपको बताते हैं, इन चुनावों से पहले BJP के प्रदेश अध्यक्ष जो हैं Tamil Nadu के K. Annamalai, उन्होंने ये कहा था कि हमने शहरी स्थानीय निकाय चुनाव अकेले लड़ने का फैसला लिया है, क्योंकि जो AIADMK के नेता हैं वो दरअसल सीटों के बंटवारे को लेकर नहीं मान रहे थे। BJP को कम सीटें दी गई थी और 10% सीटों की ही सिर्फ पेशकश BJP को की गई थी, लेकिन BJP ने ज्यादा सीटें मांगी थी, तो ऐसे में गठबंधन इस चुनाव में नहीं हो पाया और BJP ने अकेले चुनावी मैदान में उतरने का फैसला किया और कहीं ना कहीं ये फैसला अब BJP के फेवर में जा रहा है। जिस तरीके से ये लगातार अलग-अलग निगम और नगर पालिकाओं और साथ ही नगर पंचायतों के नतीजे सामने आ रहे हैं, जहां BJP एक तीसरी सबसे बड़ी पार्टी बनती उभरती दिखाई दे रही है। तो ये नतीजे अपने आप में BJP के लिए अच्छी खबर है, क्योंकि देश के पांच राज्यों में विधानसभा चुनाव चल रहे हैं, जहां उत्तराखंड, गोवा, मणिपुर और साथ ही पंजाब में विधानसभा चुनाव हो चुका है, तो वहीं उत्तर प्रदेश में सात चरणों में मतदान जारी है। और ऐसे में अगर BJP जीत हासिल कर रही है तो जाहिर तौर पर इसका फायदा उन्हें उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव में भी होगा, क्योंकि BJP लगातार इस तरीके से अपना जीत का परचम लहराने में कामयाब हो पा रही है। इससे पहले हमने देखा कि किस तरीके से महाराष्ट्र में जहां कहीं ना कहीं शिवसेना खुद को बहुत बड़ी सत्ताधारी पार्टी मानती है और ये कहती है कि शिवसेना का गढ़ है महाराष्ट्र, लेकिन वहां भी BJP सेंध लगाने में कामयाब हो पा रही है। वहां के तमाम जो लोकल बॉडी इलेक्शन हुए हैं और इसके अलावा तमाम जो जिला बैंक के चुनाव हुए हैं, वहां भी BJP ने बीते दिनों जीत हासिल की है और कहीं ना कहीं महाविकास अघाड़ी सरकार के सपनों पर पानी फेरा है। और अब Tamil Nadu में भी कुछ ऐसी ही तस्वीर देखने को मिल रही है, जहां DMK जो कि सत्तारूढ़ पार्टी है उसे BJP ने बड़ा झटका दिया है और तीसरी सबसे बड़ी पार्टी बनकर उभरी है। हालांकि अभी तक ये नतीजे सामने आए हैं, लेकिन अभी तक मतगणना पूरी नहीं हुई है। आने वाले वक्त में BJP की सीटें बढ़ सकती हैं और कई और ऐसी चौंकाने वाली सीटें सामने आ सकती हैं जहां BJP ने जीत हासिल की हो, क्योंकि Tamil Nadu में Chennai, कन्याकुमारी तक कई ऐसी सीटें हैं जो AIADMK और साथ ही DMK का गढ़ रही हैं, लेकिन वहां भी BJP जीत हासिल करने में कामयाब हो पा रही है। तो जिस तरीके से Tamil Nadu के कन्याकुमारी से लेकर जिस तरीके से गुजरात, आंध्र प्रदेश और देश के तमाम राज्यों में लगातार BJP अपने जीत का परचम लहरा रही है। उसके बाद तमाम लोगों का सोशल मीडिया यूजर्स भी अलग अलग दावा कर रहे हैं। उनका कहना है कि दरअसल भारत में जिस तरीके से BJP लगातार सीटें हासिल कर रही है, जिस तरीके से BJP लगातार भारत के उन तमाम राज्यों में जीत हासिल कर रही है जहां BJP का अस्तित्व नहीं था, फिर चाहे वो हैदराबाद में BJP की जीत हो या फिर दक्षिण राज्यों में भी लगातार जिस तरीके से BJP सीटें जीत रही है, वो अकेले अपने दम पर चुनाव लड़कर ये बता रही है कि दरअसल उसमें कितनी काबिलियत है, कितना विकास कार्य हुआ है, जनता किसे पसंद कर रही है। ये तमाम चीजें हैं जो लगातार सोशल मीडिया यूजर्स कह रही हैं। लेकिन फिलहाल अपने आप में Tamil Nadu लोकल बॉडी इलेक्शन के ये नतीजे चौंकाने वाले हैं, क्योंकि दक्षिण भारत के जो राज्य हैं कहीं ना कहीं वो BJP का गढ़ नहीं है, लेकिन BJP इसके बावजूद भी अगर इतनी बड़ी संख्या में सीटें हासिल कर रही है तो जाहिर तौर पर BJP का जो असर है वो अब दक्षिण राज्यों में भी हमें आने वाले वक्त में देखने को मिलेगा। लेकिन यही असर कहीं ना कहीं वहां की जो स्थानीय पार्टियां हैं, फिर चाहे वो DMK हो या तमाम दूसरी पार्टियां हों, उनकी परेशानी भी बढ़ा सकता है। फिलहाल आपकी इस पूरे मामले पर क्या राय है, हमें Comment बॉक्स में जरूर लिखें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।